दोस्तों नमस्कार, मैं Upen Yadav, आप सबका इस लाइव प्रोग्राम में स्वागत है। साथियों, जो 9 फरवरी को जो आंदोलन हुआ और 22 तारीख को फिर से घोषणा की गई और आंदोलन का क्या नतीजा रहा। साथियों, जो तमाम लोग जुड़े हैं, जो लोग जुड़ने वाले हैं, क्योंकि जब आंदोलन होता है, आंदोलन के समय वहाँ मौजूद रहता है, उसको हर परिस्थिति का पता होता है। और जो सोशल मीडिया के वीर है, जो सोशल मीडिया के अधिवक्ता है और जो वहाँ अपने आप को वरिष्ठ संवाददाता समझता है, उसको क्या पता कि धरातल पे कैसे संघर्ष होता है। ये मैं उन लोगों के लिए कह रहा हूँ जो भर्तियों से जुड़े हैं, लेकिन घर बैठे कमेंट करते हैं सोशल मीडिया पे क्या हुआ, क्या नतीजा रहा। और कई ऐसे तथाकथित जो अपने आप को रिपोर्टर समझते हैं, वो भी कमेंट कर रहे थे कि Upen Yadav ने आर पार की लड़ाई का ऐलान किया था, क्या हुआ। और जो उन आकाओं के चेले, जब आप उनकी डीपी देखना, आप उनको देखना तो आपको पता लग जाएगा कि ये किस व्यक्ति से जुड़े हुए हैं, जिनका काम ये है, उनको ठेका दिया गया कि जब भी Upen Yadav लाइव आए, कोई पोस्ट डाले तो गाली देनी है। मेरे क्या फर्क पड़ेगा, क्योंकि राजस्थान के जब लाखों लोग युवा जो मेरे से जुड़े, उनका प्यार मान सम्मान मेरे साथ है, तो मैं झुकने वाला हूँ, न हारने वाला हूँ। तो साथियों, मैं इस लाइव की शुरुआत में आप लोगों को बताना चाहूँगा कि जिस प्रकार रीट भर्ती रद्द हुई, जिस प्रकार कहा गया कि दो एग्जाम होगी, जो कई सालों से तैयारी कर रहे थे उनको झटका लगा कि हाँ दो एग्जाम कितने समय में हो पाएगी, क्योंकि एक एग्जाम ही समय पे नहीं हो पाई, क्योंकि 24 दिसंबर 2019 की इसकी घोषणा हुई थी और 26 दिसंबर 2021 को इसकी एग्जाम हुई थी। ऐसे में क्या दो एग्जाम समय पे हो पाएँगे? हर बेरोजगार अवसाद में था, दुखी था, परेशान था। जिनका अच्छा पेपर था वो भी दुखी था, और जो दो पेपरों को सुनकर वो भी दुखी थे। तो साथियों, जो कल का आंदोलन था प्रमुख रूप से सीबीआई की मांग को लेकर था और अन्य मांगे थी जो अन्य भर्तियों के बेरोजगार वहाँ पहुँचे थे। साथियों, जिस प्रकार जो माहौल बना, लोग परेशान दुखी थे, हालाँकि संख्या बहुत आई, आपने देखा होगा सोशल मीडिया वीडियो में अच्छे लोग आए, उन सभी युवाओं को धन्यवाद। लेकिन साथियों, वहाँ जो रीट के लिए जो लगातार पाँच महीने से देवेंद्र और हनुमान दोनों, हनुमान शर्मा जो दोनों आंदोलन कर रहे थे, वो प्रमुख तौर पे वो पूछे थे, उनके साथ पाँच छह लोग और थे। यानी कि इतनी हताशा हो गई उन युवाओं में कि दस का आंकड़ा भी वो पार नहीं कर पाए जो रीट से जुड़े हुए अभ्यर्थी थे। लेकिन उनकी पीड़ा मैं समझता हूँ कि आप नहीं पहुँचे, आप अवसाद में थे, परेशान थे, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आपका भाई मजबूती से आपकी आवाज बुलंद की। हर मीडिया, सोशल मीडिया पर सीबीआई की गूंज हो रही है पूरे प्रदेश में और देश में। ये आवाज गई कि युवा पुलिस से भिड़ रहे हैं, लड़ रहे हैं।
यानी कि दस लोग भी नहीं पहुँचे थे, क्योंकि वहाँ जो नेतृत्व करने वाले उनका वीडियो देखना उन्होंने भी डाला था, वो तो सात लोग ही बता रहे थे। लेकिन संख्या मायने नहीं रखती, आप लोग नहीं आए, मैं समझता हूँ परिस्थितियाँ विपरीत थी। आप अवसाद में थे, परेशान थे, पीड़ित थे, लेकिन फिर भी क्योंकि ए और बी प्लान में लेके चलता मुझे पता आप अवसाद में हो तो ऐसा नहीं कि आंदोलन करे चार लोग पहुँचे, क्योंकि नहीं, यहाँ हर युवा जुड़ा हुआ है और हर युवा वहाँ पहुँचता है। केवल घोषणा से ही वह पब्लिक पहुँच जाती है कि हाँ Upen Yadav ने ऐलान किया है। भीड़ काफ़ी पूछी अच्छा प्रदर्शन हुआ, लेकिन एक वाक्य और गठा हुआ। पुलिस के जो एसएचओ साहब ने हमारे एक साथी को अपशब्द कहे और उसके पीछे मारने के लिए भगे, कुछ कहा, बहुत कुछ कहा। जब मुझे पता चला कि मेरे साथी को पीटने के लिए जा रहे हैं और उनको कुछ कह रहे हैं, मैंने देखा, साथियों वो तमाम वो लोग देखे होंगे, मैं आ गया कि मुझे मारिए। हाथ तक नहीं लगाने दिया और उसको गिरफ़्तार करने की कोशिश करने, उनको टच तक नहीं करने दिया। और आखिरकार उन अधिकारी को वहाँ से जाना पड़ा। अधिकारी उनको समझा कि वहाँ से ले गए कि नहीं, इनसे टक्कर लेना गलत है, क्योंकि ये लोग उग्र हो गए तो कहीं भारी पड़ जाएगा। मैंने किसी युवा को टच नहीं करने दिया। साथियों, अब जो कह रहे थे, जो सोशल मीडिया पर कमेंट कर रहे थे, क्या हुआ? Upen Yadav ने आर पार की लड़ाई का ऐलान किया था। तो इसका जवाब यह है साथियों कि जो और भर्ती के लोग गए थे, जो तमाम बुद्धिजीवी जो इंसान है जो मेरा लाइव देख रहे हैं, तमाम जो अभ्यर्थी, उनके परिजन, तमाम मीडिया के साथी, जो तमाम लोग मेरा लाइव देख रहे हैं, तो उनको भी मैं बताना चाहूँगा, जो ट्रोल आर्मी है उनसे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, वो तो मंद बुद्धि है, वैसे भी नहीं समझेंगे। क्योंकि साथियों वहाँ पीटीआई भर्ती के अभ्यर्थी सबसे ज्यादा थे, जैन भर्ती के जो पंचायत राज जैन भर्ती के भी अभ्यर्थी थे, कुछ पंचायत राज एलडीसी के भी थे, कनिष्ठ अनुदेशक भर्ती के भी थे, रेडियोग्राफर लैब टेक्नीशियन और उसके संगणक और स्टेनोग्राफर, ये तमाम भर्तियों के लोग शामिल थे, पीटीआई के सबसे ज्यादा थे। तो साथियों वहाँ उनकी वार्ता में उनका काम हुआ, यानी कि पीटीआई भर्ती में पद बढ़ाने की उन अभ्यर्थियों को सहमति होगी, उनकी भर्ती प्रक्रिया जो 400 पदों पर घोषणा थी उनको एक चार सौ इकसठ उनको रोक दिया और पद बढ़ाने के लिए उनके सामने ही वो प्रक्रिया शुरू करवा दी। पंचायती राज जैन भर्ती की जो अधिसूचना कल रात को जारी होगी वार्ता के बाद, कनिष्ठ अनुदेशक के लिए फोन कर दिया कि अधिसूचना जल्द जारी करवा के मार्च अप्रैल में उसकी विज्ञप्ति जारी हो जाएगी। जो लोग वहाँ गए थे जिनकी संख्या थी उनका काम हो गया, वो आ गए। अब सीबीआई के लिए तो वही बैठेगा जो उस भर्ती से संबंधित हो। जब लोग नहीं आए क्योंकि अवसाद में थे, इसलिए मैंने सीबीआई की मांग को नहीं छोड़ा है। जो संबंधित भर्ती के अभ्यर्थी गए थे उनके काम हो गए, वो उनके काम हो गए, तो वो क्यों बैठेंगे सीबीआई के लिए, बताइए आप। फिर भी उन लोगों को मैं धन्यवाद देना चाहूँगा, उन लोगों ने मजबूती से मेरा साथ दिया, क्योंकि मैंने कहा सीबीआई जाँच होनी चाहिए, क्योंकि सीबीआई जाँच में मगरमच्छ जेल के अंदर होना चाहिए। मैं इस लाइव के माध्यम से माननीय मुख्यमंत्री जी से अपील करना चाहूँगा, मुख्यमंत्री महोदय जी कि अब सीबीआई जाँच देने में कोई दिक्कत नहीं, भर्ती रद्द हो चुकी है, नई भर्ती प्रक्रिया शुरू आप कर रहे हो, सीबीआई में एक महीना, छह महीना, साल बाद, दो साल, तीन साल, कितना साल लगे हमें कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि भर्ती तो रद्द हो चुकी है। लेकिन दूध का दूध और पानी का पानी होना चाहिए, इसलिए सीबीआई को जाँच आपको देना चाहिए। और सीबीआई की जाँच के लिए अंतिम क्षण तक हम लड़ेंगे। 22 तारीख को फिर विधानसभा घेराव में आ रहे हैं। लेकिन जो लोग सवाल उठा रहे थे, Upen Yadav ने आर पार की लड़ाई का ऐलान किया था, मैं नहीं चाहता था कि वहाँ बैठ के उन भर्तियों के, उन नादान जो बच्चे जो गए थे विश्वास में, उनको पिटवा दूँ, क्योंकि वहाँ बैठते हंगामा होता, लाठीचार्ज होता और उनका मुकदमे दर्ज होते और उनका लगते लाठीचार्ज और उनकी चोट आती। यदि सीबीआई के लोग होते, कि सीबीआई की जो मांग वाले जो लोग हैं वो तो दुखी थे, उनके साथ मैं लाठी भी खा लेता, बैठ भी जाता। लेकिन फिर भी उन लोगों की परिस्थितियाँ विपरीत थी, अवसाद में थे, दुखी थे। मैं समझता हूँ उनकी मांग में कम, बिल्कुल भी कहीं भी कमजोर स्थिति नहीं आने दिया, मजबूती से उनकी आवाज उठाई है। पुलिस के धक्के भी खाए, खूब धक्के खाए, लेकिन फिर भी हमने मजबूती से आवाज उठाई है। मैं धन्यवाद धन्यवाद देना चाहूँगा प्रदेश की मीडिया का, जिन्होंने मजबूती मजबूती से बेरोजगार की आवाज बुलंद की है। साथियों, अब 22 तारीख को, क्योंकि हम पीछे नहीं हटे, हम तो लड़ाई आज भी लड़ रहे हैं, इसलिए ऐलान किया दोबारा, सीधी टक्कर सरकार से ले रहे हैं। हम तो मांग आज भी करते हैं कि जो मंत्री सुभाष जी गर्ग पर जो आरोप लग रहे हैं उनको मंत्रिमंडल से हटाया जाए जब तक जाँच नहीं हो जाए सीबीआई से। और सीबीआई की मांग के लिए आज भी डटे हुए 22 तारीख को फिर आएँगे, क्योंकि सीबीआई की मांग चाहिए और मगरमच्छ जेल के अंदर चाहिए, उस बात पर आज भी अड़े हुए। ऐसा नहीं कि हमने अब इस मांग को छोड़ दिया, नहीं, 9 तारीख को भी उठाया था और 22 तारीख को भी उठाएँगे, क्योंकि आज रीट के साथ हुआ है, कल पटवारी, पीटीआई, फर्स्ट गए, सेकंड डे, कंप्यूटर, अन्य भर्तियों में होगा। तो हम चाहते हैं इस खेल खत्म होना चाहिए और खुलासा होना चाहिए, बेनकाब होना चाहिए, कौन राजनेता है, कौन मगरमच्छ है, उसका खुलासा होना चाहिए। सीबीआई की जाँच की मांग आज भी कर रहे थे, कल भी कर रहे थे और आगे भी करते रहेंगे। इसलिए सीबीआई की जाँच होना आवश्यक है। यदि सरकार ने सीबीआई की जाँच नहीं दी तो इसके गंभीर परिणाम कांग्रेस को भुगतने पड़ेंगे, क्योंकि हम लोग अब रुकने वाले नहीं है, ना झुकने वाले हैं। हम इस लड़ाई को अंतिम क्षण तक लड़ेंगे। सीबीआई की जाँच देना जरूरी है जिससे खुलासा हो, क्योंकि यदि कुछ नहीं हुआ तो सरकार दे देना चाहिए, सरकार की छवि और मजबूत होगी। सीबीआई को जाँच देंगे उसमें कुछ नहीं निकलेगा, सरकार तो एक तरफा जीत जाएगी वापस, दे देना चाहिए। इसलिए युवाओं में विश्वास बढ़ेगा कि देखो युवाओं की मांग पे, मांग पर सीबीआई को जाँच दे दी, सीबीआई में दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा, कोई राजनेता इसमें नहीं आएगा तो बढ़िया ना, सरकार की इमेज बढ़ेगी। लेकिन सीबीआई जाँच देनी चाहिए जिससे अन्य भर्ती परीक्षाओं पर प्रश्न चिन्ह नहीं लगे। सीबीआई की जाँच के लिए हम 22 तारीख को फिर घेराव करेंगे और बेरोजगारों की अन्य मांगों जो आएँगे उनकी मांगों को शामिल करते 22 तारीख को एक बार फिर इससे ज्यादा संख्या के साथ फिर घेराव करेंगे विधानसभा का, फिर जाएँगे, फिर लड़ेंगे। लेकिन हम लड़ते रहेंगे, ऐसा नहीं है कि हम कल वापस आ गए घर नहीं बैठेंगे, घर नहीं बैठेंगे, लड़ेंगे।
चौदह अक्टूबर से देखो लड़ाई लड़ रहे थे, अभी भी लड़ाई जारी है। अल्टीमेटम दिया सरकार को 11 दिन का कि 11 दिन में हमारी बेरोजगारों की तमाम मांगों को आपको पूरा करना होगा, अन्यथा हम लोग सड़कों पे फिर उतरेंगे। अब सवाल उठ रहा है <clears throat> कि लेवल फ़र्स्ट में जो सांसद साहब, डॉक्टर साहब ने जो बताया कि अठहत्तर हज़ार, कई लोग रद्द करने की मांग कर रहे हैं, कई लोग कह रहे हैं कि रद्द मत करो। आपस में ये दो गुट बनके आपस में एक दूसरे की खींचतान सोशल मीडिया पर चल रही है। इसका एक इलाज है, डेटा सार्वजनिक किया जाए। कल भी मैंने मांग उठाई थी, कल शिक्षा मंत्री बीडी कल्ला जी के सामने जो डेलीगेशन था, उनके सामने मैंने मांग उठाई थी कि साहब डेटा ओपन करने में क्या दिक्कत है, वेबसाइट पर डलवा दीजिए, पता लग जाएगा किसके कितने नंबर आ रहे हैं, कौन झूठ बोला कौन सच है। डॉक्टर साहब ने कहा कि मैं गलत हूँ तो जेल में डाल दीजिए, सही कह रहे हैं वो, इसका मतलब तो डेटा सार्वजनिक करना चाहिए, जिससे लेवल फ़र्स्ट में जिनके अच्छे नंबर आ रहे हैं, उन्होंने कहा 140 से ज़्यादा नंबर है, तो यहाँ तो 135, 36, 32 भी अटके पड़े हैं जो लोग पढ़ने वाले अभ्यर्थी है। तो 140 का मतलब यदि सच में अठहत्तर हजार है तो वो पेपर लेने वाले हैं। इसलिए इसका डेटा सार्वजनिक किया जाए, इसके लिए मांग कर रहे हैं, बाईस तारीख को फिर मांग करेंगे, जिससे मेरे प्रदेश के बेरोजगार जो पढ़ने वाले अभ्यर्थी के साथ, जो योग्य अभ्यर्थी के साथ कुठारघात नहीं हो, हर व्यक्ति को न्याय मिलना चाहिए जो योग्य है। इसलिए साथियों, कल भी हमने मांग की थी और 22 तारीख को फिर मांग करें। इसके अलावा साथियों, आपके एक सदस्य को प्रतिनिधिमंडल में जब शिक्षा मंत्री से वार्ता हो रही थी, क्योंकि विधानसभा के बाहर ही आके हमसे मिले थे, जब हम लोग वहाँ पुलिस वाले हमें लेके गए थे। आपके साथी बता सकते हैं कि मैंने मंत्री जी मोदी जी को कह दिया था कि यदि पहली बार मैंने कहा, आपने वीडियो भी देखा होगा, मैंने कहा दो तीन साल में वो एक भर्ती पूरी हो पा रही थी, वो भी रद्द हो गई। जो व्यक्ति कई तीन साल से तैयारी कर रहा है कि दो एक, एक एग्ज़ाम समय पे नहीं हो पाई, दो एग्ज़ाम में कितना समय लगेगा, क्या होगा? उन्होंने कहा पद बढ़ा दिए। पद बढ़ाने की बात नहीं है, बात है कि बेरोजगार आज परेशान दुखी है, कैसे उनका इंतज़ार खत्म हुआ, उनको क्या पता कि दो एग्ज़ाम समय पे हो पाएँगी कि नहीं हो पाएँगे। और वो 2012 के पैटर्न पे कर दिया, जिला स्तरीय कर दिया तो मारा जाएगा। मैंने उन अभ्यर्थियों के सामने ही मैंने कहा मंत्री जी ऐसा हो गया तो मैं आपके घर आके बैठूँगा, मैंने बोला। उन्होंने कहा ऐसा नहीं होगा। उसके बाद सीएमओ में मुख्यमंत्री स्पेशल सेक्रेटरी से आते हुए उन्होंने कहा कि हम लोग आपकी ये मांग को मानते हैं और हम जिला स्तरीय नहीं प्रदेश स्तरीय मेरिट बनाएँगे। इसमें कल ही सहमति बन चुकी थी, यानी कि प्रदेश स्तरीय मेरिट की सहमति बन चुकी थी। ये आप लोगों के लिए अच्छी खबर है, क्योंकि जिला स्तर पर मेरिट बनती, कहीं सौ नंबर जाती, कहीं 120 नंबर जाती। तो कई लोगों के साथ गलत होता, फिर प्रश्नों का विवाद होता कि 2012 का मामला अभी भी सुप्रीम कोर्ट में लंबित है प्रश्नों के विवाद को लेकर। तो प्रदेश स्तरीय मेरिट पर उनकी हमारी सहमति बनी है। एक चीज़ मैंने और प्रमुख तौर पर उठाई थी, first grade, second grade, REET, आप पात्रता भी एग्ज़ाम करवा रहे हो। मैंने कहा कि कई लोग चाहते हैं एक एग्ज़ाम हो, उनमें डर है कि दो एग्ज़ाम समय पे नहीं हो पाएगी, कई लोग इंतज़ार कर रहे हैं। आप रद्द करने के बजाय इनको पात्रता घोषित कर देते, लेकिन नहीं बोले कि हमने रद्द कर दिया, क्योंकि साथियों रद्द करने का कारण एक और था, वो रद्द नहीं करते, उनको पता है न्यायालय में कोर्ट कोई ना कोई फैसला दे सकता था, तो उससे पहले उन्होंने रद्द कर दिया। क्योंकि 2013 जूनियर अकाउंटेंट और एलडीसी भर्ती में भी कोर्ट ने, जो जूनियर अकाउंटेंट मामले में कोर्ट ने भर्ती को रद्द कर दिया था पूरे सिरे से, तो उनको पता था कि कोर्ट इस भर्ती को रद्द कर सकता है, क्योंकि एसओजी की रिपोर्ट में यह आया था कि दो दिन पहले ही पेपर लीक हो गया था। उस आधार पर न्यायालय भर्ती को रद्द कर सकता था, तो न्यायालय में सुनवाई से पहले ही उन्होंने भर्ती को रद्द कर दिया। इसलिए वो कई लोग मांग कर रहे थे कि पात्रता इसको रखी जाए, इसलिए वो पात्रता नहीं रखी जा सकती। अब दो और एक एग्ज़ाम की बात थी, तो साथियों एक एग्ज़ाम वाला जो कह रहे हैं कि हम तीन साल से तैयारी करें, उनका भी मत सही है। कई लोग कह रहे दो भी हो जानी चाहिए, क्योंकि पहले एक होगी उसमें कोई गड़बड़ी कर जाएगा तो सेकंड में नहीं कर पाएगा, दो दो बार वो पेपर खरीद नहीं पाएगा, पारदर्शिता हो गया, सेकंड पेपर में सामान्य ज्ञान आएगा तो राजस्थान के अभ्यर्थियों को ज़्यादा नंबर आएगा। कई उनका भी तर्क है। लेकिन मैंने कहा कि एक एग्ज़ाम के लिए उन्होंने मामले को ठुकराया। मैंने कहा तुम आप एक एग्ज़ाम के मामले को जो अभ्यर्थी गए थे वो कह रहे थे एक एग्ज़ाम करा दीजिए, लेकिन हमने कहा कम से कम कैलेंडर तो जारी कर दीजिए, first grade second grade REET और पात्रता करवा रहे हो और फिर शिक्षक भर्ती कर उनका पैटर्न तो जारी कर दीजिए जिससे बेरोजगार तैयारी तो कर पाए। करवा दीजिए आप, पात्रता करवानी तो जल्दी करवाइए, फिर शिक्षक भर्ती भी वो अभ्यर्थी देगा, वो उसकी भी तैयारी करेगा, उसमें भी अपनी आँख गड़ाएगा, खून के आँसू रोएगा वो इस भ्रष्ट तंत्र से दुखी या परेशान अभ्यर्थी। तो साथियों सीएमओ और मंत्री जी के सामने वो बात रखी थी, वो कह रहे थे कि हम इसके लिए कैलेंडर के लिए अधिकारियों से बात करके जल्द से जल्द जारी करने की कोशिश करेंगे, फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड और रीट और पात्रता इन सब के लिए। अब पंचायती राज एक्ट में संशोधन करेंगे, यानी कि पहले पंचायती राज एक्ट में संशोधन होगा, क्योंकि पहले रीट के माध्यम से ही एग्ज़ाम थी, भर्ती थी, तो पहले भी एक्ट में संशोधन किया गया था, एक्ट में संशोधन होगा, उसकी अधिसूचना जारी होगी, उसके बाद ये दो परीक्षा वाला पैटर्न लागू होगा। यह आपको राहत है, हमारा कल एक प्रयास इतना सा आप लोगों के सहयोग से कामयाब हुआ कि अब प्रदेश स्तरीय मेरिट पर वो सहमत हो गए, जिला परिषद का हमने विरोध किया था। अब लोग कहेंगे कि ये तो आसानी से आपकी मान मान ली। भैया, ये आप लोगों का प्रेशर था। 2012-13 में लोगों ने विधानसभा का घेराव कर दिया था। जब हमने कहा आरपीएससी से करवाइए, प्रदेश स्तरीय मेरिट करिए, लेकिन हमारी बात नहीं मानी थी। उस समय मेरे संघर्ष का शुरुआती दिन थे, नहीं मानी थी और जिला परिषद से करवाए थे। हमने कहा आज भी वो भर्तियाँ लंबित है, प्लीज़ हाथ जोड़ते हैं, बेरोजगार का भविष्य खराब नहीं होनी चाहिए, मैं आपके घर आके बैठ जाऊँगा। उसके बाद वो बात मानी है, प्रदेश स्तरीय बात पे मेरिट पे सहमति बनी है। इसके अलावा साथियों, जो लोग अवसाद में थे नहीं आ पाए, डेटा सार्वजनिक करवाने के लिए, सीबीआई जाँच के लिए, जो तमाम युवाओं से मेरा अपील है। इसके अलावा भर्ती फ़र्स्ट ग्रेड, सेकंड ग्रेड, रीट, पात्रता जो भी है, इनका सबका कैलेंडर जारी करवाने के लिए और अन्य कोई भी मांग है उसके लिए हम 22 तारीख को एक बार फिर, क्योंकि मुझे पता है आप अवसाद में नहीं आ पाए, यदि आप लोग अच्छी संख्या में आओगे, कल धक्के खाए थे, कल पुलिस ने धक्के मारे, धक्के खाए थे, और आपकी मांग के लिए लट खाना पड़े तो लट भी खाऊँगा मैं, पीछे नहीं हटूँगा। लेकिन कल आपकी संख्या नहीं थी, इसलिए 11 दिन का अल्टीमेटम देके आना पड़ा, क्योंकि अन्य भर्तियों के लोग रुकने वाले नहीं थे, उनका काम हो गए थे, वो कहें कि हमारा काम होंगे हम जाएँगे, तो वो चले जाते तो आपके लोग आठ दस लोग बचते, उसके साथ मार पर की लड़ाई नहीं लड़ सकता था। लेकिन फिर भी आपकी इस संख्या में प्रदेश स्तरीय मेरिट की सहमति हमने दिलवा दी है, यानी कि आपकी मांग ये पूरी हो गई है। और अन्य मांगों के लिए 11 दिन का अल्टीमेटम दिया है। तो तमाम जो अभ्यर्थी इस लाइव को देख रहे हैं, रीट में जो संशोधन चाहते हैं, उन सभी से मैं ये कहूंगा कि सीबीआई की जांच के लिए डेटा लेवल टू का भी होना चाहिए कि कितने लोगों को क्या है डेटा पता, फ़र्स्ट का भी होना चाहिए डेटा ओपन। इसके अलावा जल्द से जल्द कैलेंडर जारी हो, जैसे तारीख कैलेंडर का मतलब परीक्षा तिथियों की जारी हो, परीक्षा तिथि जारी हो कि किसकी कब होगी, जिससे बेरोजगार अपने हिसाब से तैयारी कर सके। तो इसके लिए हमने 11 दिन का समय दिया, 11 दिन में वो हम कैलेंडर जारी कर देते हैं, हमारी मांगों को मान जाते हैं, ठीक है। 11 दिन बाद हम 22 तारीख को फिर विधानसभा घेराव करेंगे। इसके अलावा साथियों, गैर जमानती कानून जो बिल लाने की बात कर रहे हैं, मुख्यमंत्री जी ने कहा होगा हम लेके आ रहे हैं, अब तो सब लोग बोल रहे हैं, लेकिन बड़ा <laughs> सवाल है कि यह कानून हमारे इस संघर्ष का ऐतिहासिक जीत का हिस्सा होगा, जिसके लिए पिछले मैं कई पिछले फरवरी से लड़ रहा था। आज जो मेरा समझौता पत्र था उसमें लिखित में समझौता भी हुआ था और चिल्ला चिल्ला के लाइव में बोलता था। आज तो सब लोग उसकी कॉपी करने लगे, क्योंकि जब कानून आएगा तो कहेगा देखो हमने करवा दिया। लेकिन उस कानून को लाने में अहम भूमिका राजस्थान बेरोजगार एकीकृत महासंघ और हमारे संघर्ष की थी। उस कानून के लिए अनशन पे भी तड़पना पड़ा था, उस कानून के लिए भागना भी पड़ा था, दौड़ना भी पड़ा था और कई लोगों से गालियां खाई थी। जब मैं मुख्यमंत्री जी से 4 अक्टूबर को मिला कि मैंने कहा कि मुख्यमंत्री जी ने सहमति दी है कि वो कानून लेके आएंगे, बिल लेके आएंगे, उन्होंने मेरी इस मांग को मान लिया। तो लोगों ने क्या कहा, दलाल, ये तो सरकार से मिला हुआ है, इसकी तो सीबीआई वाली मांग क्यों नहीं मानी, ये तो मिला हुआ है। उसे मैं बहुत गालियां दी थी। मैंने कहा आज ये गाली दे रहे हैं जो भी अपवादों के द्वारा, ट्रोल आर्मी के द्वारा, उन लोगों द्वारा भ्रमित मेरे साथियों किया गया। लेकिन मैंने कहा कि जब ये कानून आ जाएगा, अब जब कानून आएगा, जब युवा बेरोजगार को फायदा होगा, तब उनको याद आएगा कि एक Upen Yadav था जो लड़ झगड़ कर राजस्थान में कठोर कानून लाने में महम भूमिका निभाई और इतिहास रचने का काम किया कि राजस्थान में सरकार से सीधी टक्कर लेकर और कानून लाने के लिए सरकार को मजबूर कर दिया। और वो कानून जो बिल वो इसी विधानसभा सत्र में आएगा, जिसके लिए लगातार हम संघर्ष कर रहे हैं। ये एक अलग एक इतिहास है। हालांकि कॉपी पेस्ट करने वाले बहुत लोग हैं, क्योंकि उनको पता है कि ये मांग की घोषणा 17 अक्टूबर को सरकार ने कर दी थी। कब कर दी थी? 17 अक्टूबर को। उसके बाद कॉपी पेस्ट गैंग बहुत एक्टिव हो गई थी, 17 अक्टूबर को घोषणा कर दी थी। और महेश जोशी जी 18 अक्टूबर को आईसीयू में आए थे और वहां भी बोल के आए थे हमने ये मांग मान ली है। तो उस पूरे प्रदेश की जनता को, मीडिया को, सबको पता है कि वो कानून हमारे संघर्ष के बदौलत आ रहा है, जो आने वाले बेरोजगारों के लिए फायदेमंद होगा, उनका भविष्य बचेगा। साथियों, सीबीआई जांच के लिए हम मैं पीछे नहीं हटूंगा, अंतिम क्षण तक इसके लिए लड़ेंगे। आप सबसे भी मेरा निवेदन है, ये जांच होना जरूरी है, मगरमच्छ जेल के अंदर होना चाहिए। कौन नेता है उसको, यदि हम लोग इस गिरोह को, इन नेताओं को खत्म नहीं करेंगे जो लाखों बेरोजगारों के आंसुओं के दोषी हैं, पापी हैं मगरमच्छ, उनको जेल में डलवाना जरूरी है। इसलिए साथियों, 22 फरवरी एक बार फिर एक दिन के लिए आप लोगों को आना है जिससे ये मगरमच्छ जेल के अंदर हो और सीबीआई जांच हो। साथियों, जो कानून लेके आ रहे हैं, भास्कर में हमने पढ़ा था कि जो नकल और जो वो लोग पकड़े जाएंगे उनको एक साल के लिए डिबार किया जाएगा, यानी कि एक साल के लिए प्रतिबंध किया जाएगा। हम मांग कर रहे हैं एक साल के लिए आजीवन प्रतिबंध किया जाए, जो नकल करे, बेईमानी करे, फर्जीवाड़ा करे, उसको एक साल के लिए नहीं आजीवन प्रतिबंध प्रतिबंध उस पर लगाया जाए। और जो कानून लाया जाता है, क्या होता है कि राजस्थान पुलिस भर्ती 2018 का जो मामला आया, इसके अलावा उसका मामला आया लाइब्रेरियन का, संदीप नेहरा शिव भगवान का भी नाम आया कि वो मुख्य आरोपी है, पुलिस का प्रेस नोट आया, मुख्य आरोपी बताया गया, मामला ठंडा रहा और लंबा चला और वो छूट गए और आज बाहर आ गए, क्योंकि पहले उनको दोषी बताया गया, बाद में उन्होंने जांच में कहा कि नहीं और कोई थे, वो मिले नहीं। ऐसे में समय लगता है तो वो दोषी बच जाते हैं। अब गैर जमानती कानून तो आएगा, हम मांग करें 20 साल या उम्र कैद की सजा का प्रावधान किया जाए। संपत्ति जब्त करने के लिए लगातार लगातार अपराधियों की संपत्ति जब्त करने का मामला उठा रहे थे हम हम उठा रहे थे और उसमें भी मोहर लगने वाली है। तो साथियों, लाइब्रेरी में वो छूट गए, ऐसे में फास्ट ट्रैक कोर्ट रखा जाए, फास्ट ट्रैक कोर्ट भी बनाए जाए जिसमें ऐसे पेपर लीक, नकल, फर्जीवाड़े की सुनवाई भाई एक महीने के अंदर इसका सुनवा देंगे भाई कितने साल की सजा क्या है। वो फास्ट ट्रैक कोर्ट भी सरकार बनाए, फास्ट ट्रैक फास्ट ट्रैक कोर्ट के माध्यम से सुनवाई हो, जिससे किसी को मौका नहीं मिले कि वो जांच को बदला दे और छूट जाए, तो फास्ट ट्रैक कोर्ट भी हो।
साथियों, पीटीआई भर्ती के अभ्यर्थियों के लिए अच्छी बात है, वो आए, उनके पद बढ़ने की वहाँ सहमति बन चुकी है। जयन पंचायती राज जैन भर्ती जो 2008 के बाद नहीं आई है, जो लोग लोग लाइव देख रहे हैं उनको मैं बता दूँ कि आंदोलन हम करते हैं, लेकिन मान लीजिए चार मांगों को भी स्वीकृति मिल जाती है, चार काम भी हो जाते हैं, भाई वो भी बेरोजगार है, वो भी किसी गरीब किसान मध्यम परिवार के बेटे किसी के सपने तो साकार हो रहे हैं। भाई जिनके काम नहीं हो वो मेरे से नाराज़ हो जाते हैं, लेकिन जिनके काम हो जाते हैं, किसी संघर्ष के बदल किसी का काम तो हुआ। हम हमने आवाज़ उठाई दिन में, वार्ता की और शाम को जो नियम संशोधन की अधिसूचना जारी हो गई, उन्नीस सौ अट्ठानवे के नियम के अनुसार वो भर्ती होगी, यानी कि भर्ती की विज्ञप्ति जारी होने का रास्ता खुल चुका है। अब प्रयास कर उन्होंने हमारे सामने संबंधित अधिकारियों को फोन किया था कि भैया इस भर्ती से संबंधित जो प्रक्रिया जो बाकी है वो जल्द से पूर्ण करके इसकी विज्ञप्ति जारी की जाए। तो पंचायत राज जैन भर्ती के लिए भी पूरी ताकत लगा रहे हैं, क्योंकि आपने देख लिया होगा कि वार्ता के बाद कल शाम को एक आदेश जारी हुआ था नियम संशोधन का, वो एक संघर्ष का परिणाम है, सबके सामने एक बड़ा उदाहरण है। और अब इसकी विज्ञप्ति भी जारी कराएँगे। 2008 के बाद ये भर्ती आ रही है जैन की, जो हम 2100 पद बता ही रहा था, पांच सौ उनचालीस पद भी जुड़ाने की हम कोशिश कर रहे हैं। पुलिस से झड़प हुई जो आपने देखा होगा, हर युवा बेरोजगारों के लिए मैं लड़ता हूँ, पीटता भी हूँ, केस भी खाता हूँ और धक्के भी खाता हूँ, लेकिन मैं चाहता हूँ कि मैं धक्के खा लूँ, लेकिन मेरे प्रदेश के बेरोजगारों के सपने साकार, उनके माँ बाप के जो सपने हैं वो साकार, उनके घरों में खुशी है, इसलिए मैं लड़ता हूँ। कल रात को बहुत भयंकर सिर में दर्द हुआ, मैं कभी मुझे टेबलेट लेने की आवश्यकता नहीं पड़ती, लेकिन कल मुझे दो बार टेबलेट लेनी पड़ी, क्योंकि कल वहां इतनी झड़प, इतनी माथापच्ची हुई, क्योंकि युवा बेरोजगारों के भविष्य का सवाल जो था। मैंने ये चीज आपको बताई। इसके अलावा जो कृषि प्रेक्षक का जो परिणाम के लिए कई लोग कह रहे हैं, एग्रीकल्चर सुपरवाइजर का, वैसे इस महीने में आने की पूरी संभावना है, लेकिन जब आएगा उससे पहले मैं ट्वीट कर दूंगा। स्टेनोग्राफर का अगले वीक में आने की संभावना है। अभी हम प्रदर्शन करके आए थे तो उन्होंने कहा था इसी महीने आ जाएगा, तो अगले वीक की संभावना है, यानी अगला वीक भी इसी महीने में है। और आने से पहले ट्वीट करके मोर बता दूंगा कब आएगा, क्योंकि मैं सोमवार को चेयरमैन साहब से एक बार बात कर लूंगा, जो भी स्थिति होगी मैं आप लोगों को बता दूंगा। लेकिन अगले वीक में आने की संभावना स्टेनोग्राफर की और कृषि प्रेक्षक इस महीने की है। पंचायत राज एलडीसी 2013 के संबंध में आज उनके अभ्यर्थी आज फिर धर्मेंद्र राठौड़ जी के पास जाके आए थे, तो उनका सर्कुलेशन के माध्यम से करवाएंगे। मैंने कहा साहब सर्कुलेशन कैबिनेट के नाम से हम थक चुके बार बार सुनकर, इस कैबिनेट इस कैबिनेट में ये बहुत परेशान और दुखी है। तो उन्होंने कहा कि आज तो वो जिनको एक मंत्री का दर्जा दिया गया है, तो उन्होंने कहा कि आप कल जरूर आना। तो साथियों कल या परसों जो भी है मैं साथ एक बार जाकर अधिकारियों से बात करके इसको करवाने की कोशिश करूंगा। साथियों मुझे पता है, लेकिन मैं क्या करूं यार, बार बार जिस प्रकार अधिकारी गोली दे रहे हैं और गोली दे रहे हो, गोली सरकार कांग्रेस को नुकसान उठाना पड़ेगा, नुकसान उठाना पड़ेगा, क्योंकि ये युवा अपने पे आ गए तो कांग्रेस को उखाड़ फेंकेंगे। अभी भी समय गोली न दे, मांगो पूरा करे, लेकिन कल इन अभ्यर्थियों के साथ जाकर मैं वापस मिलूँगा जिससे ये कैलेंडर जारी हो सके। नर्सिंग भर्ती 2013 में अभी तक जवाब नहीं दिया गया। सुभाष गर्ग साहब ने जो हाथ रखकर कसम खाई थी कि मैं बेटियों आपका भला करूँगा, लेकिन सुभाष गर्ग साहब हम आपका पीछा नहीं छोड़ेंगे। वैसे दुनिया भी आपके पीछे पड़ी हुई है और सीबीआई की जाँच में भी सारी चीजें सामने आ जाएगी, कौन गलत है कौन सही है। जाँच के लिए भी हम लगातार मांग कर रहे हैं, लेकिन आपको इन बेटियों का भला करना चाहिए। आपने कसम खाई थी, इनके पक्ष में जवाब कोर्ट में देना चाहिए। कनिष्ठ अनुदेशक का मैं बता दिया, जल्दी अधिसूचना जारी होने के बाद मार्च अप्रैल में इसकी विज्ञप्ति जारी होने की संभावना बताई है। जूनियर असिस्टेंट का परिणाम इसी महीने में आएगा, फरवरी में आएगा। संगणक और स्टेनोग्राफर, संगणक और स्टेनोग्राफर, देखो कल की जो मीटिंग थी, जो सीएमओ में अधिकारी से मीटिंग हुई थी, संगणक और radiographer lab technician, radiographer lab technician के लिए तो कहा कि जो आदेश पद बढ़ाने के हुए थे, जो तैयार से radiographer three sixty nine lab technician के, उन्होंने कहा वो आदेश गलती से हो गया था और उन्होंने विभाग ने उसको आदेश को वापस ले लिया, दूसरा आदेश जारी कर दिया, वो गलती से वो लेटर अधीनस्थ उड़ गया था, ये उन्होंने जवाब दिया। तो साथियों, इसमें मैं किसी युवा या बेरोजगार को धोखे में नहीं रख सकता। मैंने मंत्री जी से मुलाकात करवाई, सीएमओ ले गया, मैंने बात रखी और उन्होंने साफ मना कर दिया, लेकिन फिर भी मुझे मौका लगा तो मैं फिर भी प्रयास करूँगा। लेकिन कल की रिपोर्ट ये है कि इस संबंध में सीएमओ के अधिकारियों ने साफ मना कर दिया कि वो विभागीय लापरवाही थी, जो लेटर गलती से जारी हो गया था, लेकिन अब नहीं हो सकता, विभाग ने उस लेटर को विड्रॉ कर लिया है। अब उस लेटर के माध्यम से न्यायालय की शरण से भी आप लोग, आपके कई साथी गए हैं, तो न्यायालय पता नहीं दे दे आदेश कि ये लेटर के द्वारा जारी किया गया, लेकिन फिर भी एक बार फिर मैं आप लोगों के लिए प्रयास करूँगा। इसके अलावा संगणक के अभ्यर्थी है, उनके लिए भी वही स्थिति थी, पद बढ़ाने का मामला इनका था, रेडियोग्राफर लैब टेक्नीशियन संगणक ने साफ मना कर दिया, लेकिन इनके अभ्यर्थी आज भी मिले थे कि आप मंत्री जी के हमारे साथ चलो, तो कल मैं आपके साथ मंत्री जी के पास चलूंगा, जितनी मदद होगी आप लोगों को करूंगा। इंटरव्यू खत्म करने की मांग हम लगातार कर रहे हैं, भर्ती परीक्षा में इंटरव्यू खत्म हो, आर एस सहित तमाम भर्तियों में इंटरव्यू प्रथा खत्म हो, इंटरव्यू खत्म होगा, बाहर राज्य को कोटा खत्म होगा तो राजस्थान के बेरोजगारों को बहुत फायदा होगा। लेकिन जो राजस्थान के बेरोजगार जो लगातार कॉल मैसेज करते हैं, बाहरी राज्यों को कोटा कम हो, बाहरी राज्यों को कोटा कम हो, यार तुम कोटा तो के लिए तो हजारों लाखों मैसेज करते हो, और जब सवाल आता है संघर्ष का तो आप आते नहीं हो, और फिर कहते हो Upen Yadav ने आर पार की लड़ाई का ऐलान किया था। यार कम से कम घर से तो निकला करो, तुम सड़कों पे आओगे तब सरकार जागेगी। अब विधानसभा चल रही है और तुम लोग वहाँ बैठ जाओगे हजारों की संख्या में, तो सरकार को वहाँ विधानसभा में कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, आवाज उठेगी तो भला होगा, क्यों हम बैठ जाएँगे लटका के, लेकिन इसके लिए आपको आना पड़ेगा ना, चाहे बाहरी राज्य का कोटा कम करने की मांग हो, चाहे सीबीआई की मांग हो, लेकिन लड़ना तो आप सबको पड़ेगा साथियों। लेकिन आप आना नहीं चाहते हो, Upen Yadav अकेला लड़ लेगा। अरे Upen Yadav तो फिर भी पूरे दिन भर सुबह से शाम तक बेरोजगार बेरोजगार उनके सपनों के लिए भागता है और लड़ता है। लेकिन फिर भी साथियों एक बार फिर आपसे निवेदन करूँगा तमाम युवा साथियों से कि 22 तारीख को एक बार फिर मैं कोशिश कर रहा हूँ, प्लीज अपने भविष्य के लिए आइए, चाहे इंटरव्यू की बात हो, खत्म करने की बात हो, चाहे वो बाहर राज्य का कोटा कम करके राजस्थान के बेरोजगारों को प्राथमिकता देने की बात। सिक्सटी नाइन जो स्कूल व्याख्याता में छह सौ निवासी पदों का जो मामला इस संबंध में अब आज मेरे संबंधित अभ्यर्थियों की बात है। पीसीसी चीफ जो उन्होंने वादा किया था दो बार कातर सभा में, मैं इन अभ्यर्थियों के साथ जाकर मिलूँगा और कहेंगे कि आप अपना वादा पूरा करोगे या फिर आपका भी जुमला था। और वादा पूरा नहीं करते हैं तो साथियों हम पीछा नहीं छोड़ेंगे, जहाँ भी जाएँगे विरोध करेंगे, क्योंकि उन्होंने वादा किया तो वादा पूरा करना पड़ेगा और विरोध इतना करेंगे कि 2023 में उसका परिणाम उनको चुकाना पड़ेगा। चाहे इसको आप निवेदन समझे, चाहे चेतावनी समझे, मैसेज उन तक चला जाएगा। Upen Yadav ने कहा कि वो खुला विरोध करेंगे तो करेंगे, क्योंकि आपने वादा किया तो वादा आपको पूरा करना पड़ेगा, क्योंकि आपने कहा था फोन की घंटी बजेगी। प्रदेश के बेरोजगार फोन की घंटी का इंतजार कर रहे हैं कि पूर्व शिक्षा मंत्री और पीसी चीफ साहब आपने कातर साहब हम कहा था कब घंटी बजेगी, और घंटी नहीं बजी तो आने वाले चुनाव में आपकी घंटी जरूर युवा बजाएँगे, क्योंकि वादा आपने बोला है तो पूरा करना चाहिए, क्योंकि आपका एक बयान देखा कि हम जो कहते हैं वो करते हैं। तो प्लीज आप पीसी चीफ हो, जो कहा वो करिए। टीजीटी 2012 के संबंध में <clears throat> जो अभ्यर्थी है, इनके जो तीनों नेता हैं डेलीगेशन के, वो मुझसे एक बार आके मिले, एक बार आके मिले मुझसे। बीएड बीएसटी जो सेकेंड ईयर इंटर्नशिप वाले हैं, 16 सप्ताह की जो समय पर उनकी इंटर्नशिप पूरी होगी तब 2022 की रीट में वो बैठ पाएँगे। आज मैंने ट्वीट भी किया था, इनके अभ्यर्थी मुझसे मिलेंगे तो मैं उनके साथ जाकर जितनी मदद होगी मैं मदद करूँगा इन लोगों की, मंत्री से मिलूँगा और जितनी मदद होगी, लेकिन मुझसे आकर इनका डेलीगेशन मिले। साथियों, पेपर लीक को लेकर एक चीज और मैं बता दूँ, वास्तव में कई युवा आपराधिक दुनिया में जा रहे हैं। कैसे जुगाड़ कर रहे हैं कि भैया मेहनत की मेरा नंबर नहीं आया, वो 10 लाख किसी को पता लगता है, क्योंकि जो गैंग गिरोह है वो लोगों को चुन रही है और आपराधिक दुनिया में ले जा रही है। उनसे 10-10 लाख रुपए उन पैसे दे दिए, आज उनके पैसे भी डूब गए और एसओजी की जाँच में आ गया तो उसका करियर भी खराब हो गया। तो तमाम युवाओं से मेरा निवेदन है, प्लीज गलत रास्ते पे नहीं है, लालच नहीं करें, तैयारी करें और अपने मंजिल पाए, क्योंकि यदि गलत रास्ते पे जाओगे तो पूरा परिवार बर्बाद हो जाएगा। अब इस पेपर लीक कांड में करोड़ों रुपए लोगों के डूबे हैं, गिरोह तो लेके फरार हो गया, जेल भी चले जाएँगे, वो छूट भी जाएँगे, लेकिन सपने के साथ आपकी जो आर्थिक हानि हुई है, आपके माँ बाप को जितना नुकसान हुआ है, परिवार को नुकसान हुआ है, और आप पकड़े गए तो पूरा परिवार तबाह हो जाएगा। इसलिए प्लीज सभी युवाओं से मेरी अपील है कि किसी के लालच में नहीं आए, न गिरोह के लालच में आए, अपना भविष्य अपनी मेहनत के बदौलत बनाए। साथियों, इसके अलावा रीट लेवल टू के जो अभ्यर्थी हैं, जो रद्द हुई है, जो रीट का कई महीनों से तैयारी कर रहे थे, जो तमाम जो कोचिंग जो वाले हैं, कोचिंग वाले हैं, जो तमाम कोचिंग राजस्थान के जो कोचिंग वाले हैं, उनसे मैं अपील करना चाहूंगा कि मैं आपसे हाथ जोड़ के अपील करना चाहूंगा तमाम कोचिंग वालों से, जिन जिन कोचिंगों में जो अभ्यर्थी पढ़ाई की आप लोगों से, अब वो रीट रद्द हो चुकी है और वो वापस आपके पास आए। जो कहते हैं, कई कोचिंग वाले कहते हैं कि हम छात्र हितैषी है, हम छात्रों के लिए जी जान लगाते हैं, वो तो बिल्कुल माफ करें उनकी फीस।
और जो कहते हैं कि हमें तो फीस से मतलब है, उनसे मेरा हाथ जोड़ के निवेदन है कि आप थोड़ा सा कृपा करें, आप थोड़ा दया भाव दिखाए कि इनकी परिस्थितियाँ विपरीत है। ये जो टीचर की तैयारी करें वो बड़े पैसे वाले नहीं है, गरीब परिवार से आते हैं, तो आप पूरी माफ़ नहीं कर सकते हो, कम से कम आधी फीस माफ़ करें, आधी फीस माफ़ करें। आपसे हाथ जोड़ के मैं निवेदन करूँगा, क्योंकि इनके आर्थिक हालात गंभीर हैं, इनकी पीड़ा मैं लगातार सुन रहा हूँ। कई लोगों को तो घर वालों ने मना कर दिया, मैं कोचिंग नहीं करवाएँगे, और मकान मालिक भी उनको राहत दे किराए में। मेरी अपील हाथ आप लोगों से हाथ जोड़ के अपील है, कोचिंग वालों से, मकान मालिकों से, इनको इनको धोखा मिला है भ्रष्ट तंत्र से, भ्रष्ट सिस्टम से, पेपर लीक की वजह से, इसलिए इनके लिए आप सब लोग सहयोग करें। आपसे हाथ जोड़ के मेरा ये निवेदन तमाम कोचिंग वालों से। इसके अलावा साथियों, आज ईडी कार्यालय के बाद सांसद साहब डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा जी धरने पे बैठे हुए हैं और उनकी मुझे एक अच्छी चीज लगी। मनीष चौधरी जो है, जो रामनिया जी जो ड्राइवर थे, जो रीट का जो ट्रक कंटेनर पलट गया था, वो उस हादसे में नहीं रहे थे और वो संदिग्ध हादसा है कि उस कंटेनर को पलटाया गया था, उनकी हत्या थी या एक्सीडेंट था, उसकी जांच नहीं हो पाई। सीबीआई जांच होगी तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा, लेकिन इनके सरकार को आर्थिक सहयोग करना चाहिए और नौकरी भी देनी चाहिए, क्योंकि जब यह मामला आया था उस समय मैंने इनके परिजनों से बात की थी। इनके शायद भतीजा होगा और भतीजा होगा और उनके रामनिया जी के बड़े भाई से मेरी बात हुई थी। मैंने कहा था कि जब मैं धरने पे बैठा था तो मैंने बुलाया था कि इनको लेकर आए, और उन्होंने कहा था कि ये तो नहीं आ पाएंगे, पूरे दिन नहीं हो पाए थे, लेकिन कोई ना कोई परिजन आएगा, लेकिन वहाँ आए नहीं। मैंने इनकी बात लाइव के माध्यम से पहले भी उठाई थी, मीडिया में भी इनकी आवाज़ मैंने उस समय उठाई थी, लेकिन आए नहीं थे। तो आज जो आवाज़ उठाई है डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा जी ने, उसके लिए मैं उनको धन्यवाद देना चाहूँगा, क्योंकि एक जिनका सारा छीन गया हो, छोटा बच्चा हो और उनकी आवाज़ उठा रहे तो वो ये पुण्य का काम है और अच्छा काम है। मैंने पहले आवाज़ उठाई, लेकिन आज उनके लिए वो बैठे हैं, अच्छा काम है, इसलिए मैं सांसद साहब को धन्यवाद देना चाहूँगा मानवता के नाते कि हमेशा काम तो युवाओं की आवाज़ उठाते हैं, हमेशा अच्छा ही करते हैं, लेकिन आज जिसकी कोई नहीं सुना, जिनका पति इस दुनिया में नहीं रहा, क्योंकि सरकारी कार्य कार्य के लिए वो गए हुए थे, तो उनको मुआवजे के साथ यानी कि आर्थिक सहयोग के साथ उनको नौकरी मिलनी चाहिए। मेरा पूरा समर्थन है। मैं सरकार से भी अपील करूंगा कि उनको नौकरी के साथ उनको आर्थिक सहयोग मिलना चाहिए। साथियों, फर्जी डिप्लोमा डिग्री जो कंप्यूटर अनुदेशक के जो मामले में पहले भी हमने सहयोग के माध्यम से इसका स्टिंग ऑपरेशन करवाया, न्यूज़पेपर में आई, और लगातार पहले भी आवाज़ उठा रहे थे। मैंने एसओजी में कई उस समय पीटीआई भर्ती संबंधित कागज़ दिए थे, लाइब्रेरी से संबंधित दिए थे। आज मुख्यमंत्री जी का ट्वीट आया कि बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। तो अब मुझे लगता है कानून आएगा और ये चीज़ें हैं तो फर्जी डिग्री और डिप्लोमा वालों को भी अब बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। अब जितना लेके आना ले, मेरे पास आज भी टीएसपी से फ़ोन आया था कि रीट में भी कई लोग डिग्री लेके आए हैं तो कई लेवल फ़र्स्ट में भरा, लेवल टू के भी लेके आए, पता नहीं क्या चीज़ें वो कहने मैंने कहा आप लेके आइए, आप मुझे दीजिए, मैं आवाज़ उठाऊँगा। तो उनकी भी खैर नहीं, उनके भी हालात गंभीर होने चाहिए, ऐसे लोगों को भी जेल में डालना चाहिए जो लोग धोखा कर रहे हैं। साथियों, जो कल डेटा सार्वजनिक करने की मांग तो रखी थी, प्रति परीक्षाओं में जो पेपर लीक वाला ये कानून तो हमारी जो एक ऐतिहासिक जीत होगी, लगातार इसमें थोड़ा सा बदलाव की हम मांग कर रहे थे। आरपीएससी इंटरव्यू में घूसकांड प्रकरण आया था, उसका खुलासा होना चाहिए कि वो सदस्य कौन था, उसका खुलासा होना ज़रूरी है, उसको दबाया नहीं जाए। लाइब्रेरियन जैन एसआई भर्ती के पेपर लीक की भी सीबीआई जाँच हो, उसको भी नहीं दबाया जाए, उसके लिए भी हमने कल प्रमुख तौर से रखी थी और आज मीडिया में प्रमुख तौर पर तमाम मांगों का ज़िक्र हुआ है। तो मीडिया को धन्यवाद, सैल्यूट, जिन्होंने बेरोजगारों की आवाज़ बुलंद करने का काम किया। प्रतियोगी भर्ती परीक्षाओं का परीक्षा केंद्र भी गृह जिलों में दिया जाए और समझौते के कई मांगे हैं और तमाम मांगों सरकार पूरा करे। साथियों, जो आज का लाइव था कि कल मैं बिल्कुल थक चुका था, कल मैं आप लोगों को आके नहीं बताया, आज मीडिया के माध्यम से पता चला होगा कि पीटीआई भर्ती में पद बढ़ाने वाले अभ्यर्थियों को भी राहत मिली है, जैन भर्ती की अधिसूचना जारी हो उसकी विज्ञप्ति भी जारी होगी, उनको भी राहत मिली है, कनिष्ठ अनुदेशक वालों को भी राहत मिली है और धीरे धीरे कई अभ्यर्थियों को राहत मिली है। चलो कुछ प्रदर्शन किया, कुछ लोगों को फ़ायदा तो मिला। हमने अनशन किया तो उस समय कानून की घोषणा हुई, यानी कि कुछ कर रहा है, किसी को तो फ़ायदा हो रहा है। हालाँकि सवाल उठाने वाले सवाल उठाते रहेंगे कि Upen Yadav ने आर पार की लड़ाई का ऐलान किया था, लेकिन ये नहीं कहेंगे Upen Yadav पूरे दिन भर वहाँ बेरोजगारों के साथ चिल्ला रहा था, पुलिस के धक्के खा रहा था और उन बेरोजगारों की आवाज़ उठा रहा था। चलो चार भर्तियों के काम भी है, लेकिन चार भर्तियों में भी हज़ारों बेरोजगारों का भविष्य बन रहा है, किसी का काम तो हो रहा है। आज ये कानून आ रहा है तो लाखों बेरोजगारों का भविष्य बच रहा है। ये धीरे धीरे कुछ काम आपके सामने हो रहा है, चाहे कंप्यूटर अनुदेशक भर्ती का हो, टेक्निकल हेल्पर का हो, ग्राम सेवक, ग्राम विकास अधिकारी पद बढ़ाने का मामला हो, चाहे प्रयोगशाला सहायक का हो, एलडीसी का भी होगा। अब ये चार ये है तो लगातार काम हो रहे हैं किसके, बेरोजगारों के। अब फ़र्स्ट के सेकंड के रीट के कैलेंडर जारी करने के लिए मैं पीछे पड़ा हुआ हूँ। अधीनस्थ बोर्ड की भर्ती परीक्षा का कैलेंडर जारी करवाया, वो हो चुका है, आपको पता है, वो भी पीछे पड़े। अब इसके लिए मैं पीछे पड़ा हूँ कि आरपीएससी भी संशोधित कैलेंडर जारी करे फ़र्स्ट का सेकंड ग्रेड का और रीट का पात्रता जो तमाम, इसके लिए मैं पीछे पड़ा हूँ। हर भर्ती के लिए लगातार मैं पीछे पड़ा हूँ। तमाम लोगों से ये कहना चाहूँगा, जो युवा है, जो मुझ पर विश्वास करते हैं, मुझे इतना सम्मान देते हैं, प्यार देते हैं, तो 22 तारीख को आप लोगों को आना है। कल मैं इसके लिए प्रार्थना पत्र लगा दूँगा एक बार फिर परमिशन लेकर फिर बड़ा, क्योंकि ऐसा आपकी संख्या होगी, हम अच्छी संख्या होगी। जो लोग सबसे विशेषकर जो सीबीआई की जाँच चाहते हैं, बाहर राज्य को कोटा खत्म करवाना चाहते हैं, जो लोग डेटा सार्वजनिक कराना चाहते हैं तो आप आइए, आप आ जाओगे तो हम लट काट के वहाँ बैठ जाएँगे। अब अन्य जो भर्तियों के जो आते हैं उनका काम हो जाता है, वो चले जाते हैं, बच्चे पाँच दस लोग बचते हैं तो फिर उनके साथ मैं कैसे बैठ पाऊँ? पुलिस वाले उठा के अंदर डाल देंगे। इसलिए हम लोगों को मिलकर ताकत के साथ लड़ाई लड़नी होगी। इसलिए तमाम युवाओं से मैं कहना चाहूँगा क्योंकि सोशल मीडिया पर, क्योंकि कई लोग साजिश इतने रस्ते हैं कि Upen Yadav को गिराए कैसे, कई लोग प्रदर्शन करते, चार लोग उनके प्रदर्शन में नहीं आते। यहाँ तो देखो लोग एक मैसेज से, मैंने न कोचिंग में प्रचार करने गया न कहाँ गया, एक मैसेज से जो लोग आए और उन्होंने सरकार को भी एहसास करवा दिया कि राजस्थान में राजस्थान बेरोजगार एकीकृत महासंघ इतना मजबूत संगठन है जिनके एक मैसेज से इतने लोग पहुँचते हैं। और पूरी सरकार, सरकार कोई सी भी हो, हिलाने का दम ये राजस्थान बेरोजगार एकीकृत महासंघ रखता है और पूरी मजबूती के साथ मैं बात रखता हूँ। तो साथियों 22 तारीख को फिर एक बार हमने आंदोलन रखा है। जो अन्य जो और भर्तियों के मामले हैं, अधीनस्थ बोर्ड चेयरमैन साहब से मैं अगले वीक में एक बार फिर मुलाकात करूँगा जो अधीनस्थ बोर्ड की भर्तियों से संबंधित मामला हो। और आरपीएससी में जो 2016 जो सेकंड ग्रेड का मामला है उससे पिकअप लिस्ट के संबंध में आ, मैंने आज बात की थी, तो कल तक पता लग जाएगा। आरपीएससी चेयरमैन साहब से समय मांग रहे हैं, समय मिलेगा तो वो और फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड तमाम भर्तियों के कैलेंडर के लिए मैं एक बार उनसे मुलाकात करूँगा। लगातार हर व्यक्ति के प्रयास करेंगे जिससे बेरोजगार को न्याय मिले। अब मैं एक बार फेसबुक पर एक बार ये उसमें देख लेता हूँ, कोई भूल जाऊँ तो लोग यार फिर ये भी कहते हैं यार। साथियों जो रिटायर्ड जज की अध्यक्षता में कमेटी बनाई गई थी तो वो उनकी एक मीटिंग हो चुकी है। एक अधीनस्थ बोर्ड के चेयरमैन महोदय जी, मेरी बात गौर से सुनना, अधीनस्थ बोर्ड चेयरमैन जिसे मैं मिलकर आया था हरिप्रसाद जी से, भर्ती परीक्षाओं में जो परीक्षा केंद्र पर अभ्यर्थियों को बैठने के बाद ही वहां पेपर पहुंचाया जाए, इस पे उन्होंने सहमति दी है। अधीनस्थ बोर्ड ये लागू करने वाला है और ये मैंने सरकार के माध्यम से कमेटी तक पहुंचाया कि इसको लागू किया जाए, क्योंकि पेपर कई जगह पहले दो तीन घंटे पहले पूछ जाता है और वहां से गायब हो जाते हैं। जब अभ्यर्थी अंदर बैठ जाएंगे, कोई गायब भी कर लेगा तो बांटेगा किसका, क्योंकि अभ्यर्थी तो अंदर होंगे। तो पेपर जब पूछाया जाए वो भी वीडियो रिकॉर्डिंग होनी चाहिए, ऑन the सारी चीज ऑन रिकॉर्ड होना चाहिए, उसके बाद वो पूछाया जाए। लेकिन अभ्यर्थियों को अंदर बैठने के बाद वहां परीक्षा केंद्र दिया जाए। इस पे चेयरमैन साहब से जब मैंने मुलाकात की, उन्होंने कहा कि हाँ मैं इस पर सहमत हूँ, तो अधीनस्थ बोर्ड कभी भी इस संबंध में आदेश जारी कर सकता है। जो पांचवा ऑप्शन वाला है उसके लिए भी चेयरमैन साहब ने कहा कि हम एक कमेटी की मीटिंग करेंगे और उसमें इस पे भी निर्णय लेंगे। तो कई निर्णय जो हमने सुझाव दिए उन सुझाव पर सरकार मोहर लगा सकती है। और हमने ये भी कहा कि प्रतियोगी भर्ती परीक्षाओं में पेपर जिस ट्रेडिशनल लाइव कैमरे जहां रखा जाता है, लाइव कैमरे की निगरानी में रख पाए रखवाया जाए और पेपर रखने से लेकर परीक्षा केंद्रों तक बांटने का पूरा लाइव डाटा निश्चित किया जाए। प्रत्येक जिले में स्थायी पेपर लीक नकल फर्जीवाड़ा रोकथाम सेल स्थापित किया जाए, हेल्पलाइन नंबर जारी किया जाए, इंटरव्यू खत्म किया जाए, वीडियो वीडियोग्राफी बायोमेट्रिक रखी जाए। कई सुझाव हमने दिया है जिससे कई सुझावों को माना भी जाएगा, लेकिन पहले माने जाते तो पेपर लीक जैसी घटनाएं नहीं होती है।
साथियों, एक चीज़ और बता दूँ, कई लोगों को मैसेज आ रहे हैं एसआई भर्ती वाले, लाइब्रेरियन वाले और जैन डिग्री वाले, कि हमारी जाँच का क्या हुआ? भैया, जब माहौल रीट का था तो सब लोग रीट में डूबे हुए थे। आपको तो केवल भावनाओं के साथ सोशल मीडिया पे सपोर्ट लेने के लिए यूज़ किया। हमारा कल प्रदर्शन था, आपने देखा होगा आज अखबार में भी, कल भी मैंने रीट और एसआई लाइब्रेरियन की सीबीआई की जाँच की मांग मजबूती से रखी। और आगे भी जहाँ मुझे मौका मिलेगा मैं आपकी मांग उठाता रहूँगा, बाईस तारीख को भी उठाऊँगा। अंतिम सांस तक आप लोगों के लिए संघर्ष पहले भी कर रहा था, आगे भी करता रहूँगा, आप लोगों को न्याय मिले, लड़ रहा हूँ और लड़ता रहूँगा। लेकिन अभी क्या है कि भावनाओं के साथ खेलकर अभी बहुत लोग आएँगे, बहुत लोग भावनाओं के साथ खेलेंगे, लेकिन जब 10 साल से आप लोगों के लिए साथ खड़ा हूँ, हमेशा खड़ा रहूँगा, क्योंकि सच को कोई नहीं हरा सकता। सच में बड़ी ताकत होती है। एक बार मैं ये यूट्यूब पे तो देखो तेज बग रहा है। चिकित्सा विभाग में भर्तियाँ देखो, चिकित्सा विभाग की जो भर्तियाँ हैं, चाहे नर्सिंग की भर्ती हो, चाहे वो और भर्तियाँ हो, रेडियोग्राफर लैब टेक्नीशियन कई भर्तियाँ हैं ना, वो भर्तियों की विज्ञप्तियाँ हमें ये कहा गया था मार्च अप्रैल के लिए, तो मार्च फरवरी मार्च के लिए, फरवरी चल रहा, मार्च और देख लेते हैं, फरवरी मार्च देख लेते हैं। बहुत तेज चल रहा है, आप देख सकते हो कितना तेज चल रहा है। मैं फेसबुक पे देख पाता हूँ कमेंट एक बार, यूट्यूब पर तो बहुत तेज चल रहा है भैया। जलदाय विभाग में तकनीकी कर्मचारी भैया, मैं जोशी जी से मैं जल्द जाके मिलूँगा इस भर्ती के लिए, मिलूँगा मैं जल्दी मिलूँगा भैया। डब्ल्यू दो हज़ार अठारह भैया मुझे एक बार मिलना यार, जितना सहयोग मैं आपका भी कहूँगा। पीटीआई के मैं बोल चुका हूँ, ग्राम सेवक रिजल्ट मैं ट्वीट कर दूँगा, मैं चेयरमैन साहब से अगले वीक में मिलूँगा, जो स्थिति हो मैं बता दूँगा। उन्होंने फरवरी के लिए कहा था, फरवरी चल रहा है तो जैसे स्थिति मैं बता दूँगा। दंत चिकित्सकों की भर्ती का मामला पहले रख चुका हूं मैं। टीजीटी 2012 के लिए मैंने कह दिया एक बार वो मिलेंगे, बैठ के बात करेंगे। आरपीएससी में वेटरनरी ऑफिसर जो अन्य कई लोग हैं जो कमेंट कर रहे हैं, जो कई लोग मिलने के लिए भी कह रहे हैं, तो कल 12 बजे मैं राजस्थान बेरोजगार एकीकृत महासंघ कार्यालय रहूंगा, कई कई अभ्यर्थियों से मुलाकात करूंगा। पीटीआई वाली मैं बात रख चुका हूं। एलटी रेडियोग्राफर लैब टेक्नीशियन की नई वैकेंसी आएगी भैया, आएगी। रीट 2018 का फैसला इसी महीने में ओपन होने की पूरी संभावना है। संदीप डाखा जी और अन्य लोग कल मेरे से मुलाकात भी की थी और कई जो इस भर्ती का पूरी होने का इंतजार कर रहे हैं उनको जल्दी ही खुशखबरी मिलेगी।
भैया, पटवारी वाले मामले में देख, आपके अभ्यर्थियों के साथ जाकर मैंने बात रख दी थी, दो पक्ष थे, लेकिन चेयरमैन मोदी जी ने कहा कि हमने कमेटी का गठन किया है, सब लोगों ने जो फॉर्मूले दे दिए है उनसे ले लिए, अब जो निर्णय करेगा कमेटी करेगी। अब भैया कमेटी जो निर्णय करेगी, दो पक्ष में किसका पक्ष लूं? मेरे दोनों पक्ष मेरे ऑफ़िस आए थे, जिसका चयन हो गया वो और जिसका नहीं आया वो। अब कमेटी को निर्णय करना है, तो साथियों कमेटी पे तो आपको भी विश्वास करना पड़ेगा। आपके लोगों ने जो फॉर्मूले जो अनुमोदित थे कोर्ट से, जो भी वैलिड फॉर्मूले, मैंने कहा चेयरमैन साहब के सामने ले जाकर भी आपके पास कोई फॉर्मूले दे दीजिए, चेयरमैन सामने आके ये जो कागज देंगे हम संबंधित कमेटी को दे रहे हैं, कमेटी इस पर फाइनल करेगी। संस्कृत शिक्षा विभाग की भर्ती भैया वो फरवरी मार्च में आएगी, इस महीने या फिर मार्च में आएगी आपकी। चलो साथियों, इतना ही मैं कहना चाहूंगा कि 22 तारीख को एक बार फिर विधानसभा घेराव करेंगे। इस बार विधानसभा घेराव में क्या हुआ आप लोगों को बता दिया। हालांकि चार पांच भर्तियों के अभ्यर्थियों को राहत मिली है, अन्य भर्तियों के लिए एक बार फिर 22 तारीख को इकट्ठे होंगे सीबीआई की जांच के लिए और राज्य का कोटा समाप्त तमाम अन्य मांगों के लिए। लेकिन कल का आंदोलन ऐतिहासिक था, क्योंकि हम मैदान पे उतरते तो सरकार तक आवाज पहुंचती है। कुछ अभ्यर्थियों के जरूर काम हुए हैं, कम से कम उनके घर में खुशी आई। जिनके काम नहीं है उनके लिए हम संघर्ष बाईस तारीख को करेंगे, लड़ेंगे और जीतेंगे। तमाम साथियों को धन्यवाद देना चाहूंगा, कल आए, सपोर्ट किया, मीडिया बंधुओं को धन्यवाद। लेकिन साथियों आप सबसे मेरी अपील है, जो युवा साथी जो मेरे साथ दिल से जुड़े हैं, क्योंकि ट्रोल आर्मी, कई तथाकथित पत्रकार जो अपने आप को पत्रकार समझते हैं वो पत्रकार है नहीं, और कई लोग वो मुझे बदनाम करने के पीछे पड़े हैं। हालांकि मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन आप लोगों को इसलिए बता रहा हूं कि उन लोगों से भयभीत नहीं होना है, क्योंकि कुछ दिन से नई आइडिया बनी है। जो आप उनकी जब आईडी चेक करोगे या तो किसी की डीपी लगेगी या किसी आका का चेला है, आप देखोगे तो पता लग जाएगा। तो वो जानबूझकर माहौल खराब करने की कोशिश करते हैं। भैया हमें दम है तो कानून की घोषणा हमने करवाई, दम है तो चार काम हम पॉजिटिव करवा रहे हैं, तो लगातार हमारे काम क्यों है? क्योंकि वो बौखलाए हुए हैं कि Upen Yadav से सरकार क्यों, सरकार के लोग क्यों काम, क्यों काम करते हैं, सरकार क्यों वो लोग बुलाते, क्यों डरते हैं, क्यों काम कर रहे हैं? क्योंकि युवाओं की ताकत सरकार को मैं एहसास करवाता हूं, क्योंकि ईमानदारी और सच्चाई से हम काम करते हैं, इसलिए सरकार हमारे काम कर रही है। जिनके मन में पाप होगा, बेईमान होगा, उसको कोई नहीं मानता। ऐसे में साथियों वो लोग कोशिश कर रहे हैं कि इस ईमानदार आदमी और सच्चे इंसान को कैसे गिराया जाए, तो वो नकली आइडिया बनाकर और कोशिश कर रहे हैं। इसलिए आप सचेत रहें, क्योंकि मुझे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि मैं डरता किसी के बाप से नहीं हूं, सीना ठोक के लड़ाई लड़ता हूं और आने वाले समय में बाईस तारीख को भी लड़ाई लड़ूंगा। लेकिन हम सब मिलकर इस लड़ाई को जीतेंगे। इसलिए तमाम युवा साथियों से कहूंगा कि बाईस तारीख का ध्यान रखें, और जो अभ्यर्थी जिसके कोई सुझाव, कोई भर्ती का जो मामला हो, तो कल बारह बजे राजस्थान बेरोजगार एकीकृत महासंघ कार्यालय आप आइए, मैं आपसे मुलाकात करूंगा। जितनी मदद होगी हर व्यक्ति की मदद करूंगा। जय हिंद, जय भारत।